तो बात साल 2017 से शुरू करते हैं। कर्नाटक के चुनाव का रिजल्ट आने वाला था उस दिन। मैं उस समय एक न्यूज़ चैनल के लिए जो है रिपोर्टिंग कर रहा था और रिपोर्टिंग करने के दौरान मैं पहुंचा 24 अकबर रोड कांग्रेस के कार्यालय और वहां पर जो है पूरे नेता जो है तमाम लोग कांग्रेस के खड़े हुए थे, मीडिया पैनल सब लोग खड़े हुए। तो उस बीच में एक वाइट एंडेवर जो है कांग्रेस के हेडक्वार्टर के अंदर आती है और उसके अंदर वाइट कुर्ता पजामा, एक ब्लैक वाली वो राहुल गांधी स्टाइल वाली वो जो जैकेट है, in fact I should not say now Rahul Gandhi, क्यों नहीं कहूँगा मैं राहुल गांधी ना, बाद में बताता हूँ, लेकिन इसी टाइप की एक जैकेट पहने और एक लड़का उतरता है और हम लोग उसको जानते थे, सब कुछ सब लोग उनको जानते थे पीछे से, लेकिन एक आवाज़ आती है कितना क्यूट है ना, और मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ तो दो तीन लड़कियों का ग्रुप है and they were discussing about him. तो इस तरह की फैन फॉलोइंग भी आप रखते हैं। कांग्रेस में आप राष्ट्रीय प्रवक्ता रहे, इस वक्त भारतीय जनता पार्टी में नेशनल स्पोक्स पर्सन हैं आप, लॉयर भी हैं और भी बहुत सारी चीज़ें इनकी तारीफ में कही जा सकती हैं। लेकिन एक बात होती है कि जब कभी भी ईमानदारी से एक परिचय दिया जाएगा, चाहे वो शहजाद पूनावाला जी का हो, चाहे jaiveer shergill साहब का हो, एक बात ज़रूर कही जाएगी कि पहले एक पार्टी में थे और उसके बाद उस पार्टी को छोड़ करके आप दूसरे दल में आए, विचारधारा का जो है एक तरीके से परिवर्तन कर लिया। ये परिवर्तन क्यों हुआ, इसके पीछे उद्देश्य क्या है और आगे इस विचारधारा की लहर पर चढ़ के कहाँ तक जाने की प्लानिंग है, ये सब बात होगी। आपकी मुलाकात करा रहा हूँ jaiveer shergill साहब से। How are you sir, how are you, how are you, how are you?
Thank you, thank you, thank you.
तो सबसे पहले इसी पे बात कर लेते हैं, क्यों आप कांग्रेस छोड़ करके आप भारतीय जनता पार्टी में आए?
पहले तो एक दर्शकों को और आपको बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने मेरा परिचय दिया और वो जो क्यूट वाला कॉम्प्लीमेंट दिया। पर क्यूट तो आज भी ये टोपी डाल के आप, मुझे लग रहा है पूरा स्वैग है आज आपका।
नहीं, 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 आपका है स्वैग आपका है।
<laughs> तो आ, दूसरी बात, हाँ, एक साथ साथ एक और मैं वकील और राजनेता होने के साथ साथ एक मेरे पास पायलट्स लाइसेंस भी है, प्राइवेट पायलट्स लाइसेंस, तकरीबन ढाई तीन सौ घंटे मैंने फ्लाइंग की है।
ओ वाओ, फ्लाइंग करी है।
और मेरी परिवार से, क्योंकि आपने पहले भी जिक्र किया, मेरे परिवार से राजनीति में कोई नहीं है। I am a first generation politician. तो एक ये है। अब आपने बोला कि विचार धारा क्यों बोल बदली, विचारधारा नहीं बदली, रास्ता बदला है। जब एक सेना का जनरल, हम पंजाबी में कहते हैं जरनैल, सेना का जरनैल, एक सेनापति, उसका फ़र्ज होता है वो बंदूक अपने जो सामने दुश्मन है उस पे तान के रखे। ये पहले सेना के माननीय श्री राहुल गांधी और उनके दरबारी चमचे ऐसे जरनैल हैं जिन्होंने बंदूक अपनी ही सेना पे तान दी। पहले इनको ख़त्म करते हैं, बाकी उधर बाद में निपट लेंगे।
आपको भी लगी वो गोली?
बिल्कुल लगी, गोली लगी, पर हमें वो हिंदी की कहावत है, आ, सीख लेते अगर हम भी चमचागिरी का पैंतरा तो कई पदों से नवाजे जाते, पर ज़मीर बेच के ज़मींदार कहलाना हमें कबूल नहीं था।
तेरह से लेके बाईस तक कोई ऐसा दौर नहीं जब कांग्रेस चुनाव ना हारी और हम दस बजे से लेके रात के ग्यारह बजे तक टीवी पे बैठे और जब बड़े अच्छे अच्छे नेता ने कंबल ओढ़ के सो गए थे क्योंकि उस दिन वो कैमरा के सामने नहीं आना चाहते थे। तो मैं मजाक करता था कि हमें अब एक बार हमारी मीटिंग हो रही थी तो हमने कहा कि अब हार पे बोलने की तो बहुत प्रैक्टिस हो गई, अगर बाई चांस गलती से जीत गए तो क्या बोलना है।
तो क्या बोलना है?
तो पर पहला हुआ कि टैलेंट और मेरिट को पीछे उन्होंने दबा दिया, एक क्राइटेरिया ही बदल दिया कांग्रेस की लीडरशिप, कांग्रेस के दरबारी और चमचों ने, जो माननीय श्री राहुल गांधी, प्रियंका गांधी जी के ऑफिस में जिनका डेरा डला हुआ है, जो तंबू गाड़ के बैठे हैं, उन्होंने कहा टैलेंट और मेरिट बाय बाय, जो चमचागिरी, जो सर ज़्यादा झुकाएगा, जो आंखें मूंद के, वो कहते हैं ना, राजा ने कहा रात है, रानी ने कहा रात है, संतरी ने कहा रात है, ये सुबह सुबह की बात है।
हाँ, कांग्रेस की लीडरशिप ने।
जो हमने कह दिया, देश हित नहीं पहले आएगा, जनहित पहले नहीं आएगा, वोट कैसे जीती आएगी वो नहीं पहले आएगा, पहले ये दरबारी चमचों की दुकानें कैसे चलती रहे इस पे बात कीजिए।
लेकिन आप आज भी प्रियंका और राहुल के लिए मान्य शब्द यूज करते हैं या ये सरकास्टिकली आपने बोला था अभी मान्य राहुल गांधी जी?
बिल्कुल। नहीं नहीं, मैं देखिए राजनीतिक विचार नहीं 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 ये कोई मैं ये मैं कोई तंज नहीं कस रहा।
मैं वैसे भी जानना चाहूंगा कि अब छोड़ने के बाद क्या मान्य शब्द रह जाता है? हाँ।
और वैसे एक एक और हिंदी की कहावत है, हम दुश्मनी में भी शराफत रखते हैं, तो बात दुश्मनी भी नहीं है।
हाँ,
मैं एक छोटा सा प्यादा हूँ, वो बहुत बड़े नेता हैं श्री राहुल गांधी और माननीय श्री प्रियंका गांधी।
मेरा अपनी एक क्यूरोसिटी जानने की कि अगर कांग्रेस सत्ता में आ जाती और मान लीजिए राहुल गांधी इन सबको कुछ बढ़िया बढ़िया पद ऑफर करते, तो क्या तब भी पार्टी छोड़ देते इस बिहाफ पे कि आप चाटुकारों से भरे हुए हैं?
नहीं नहीं बिल्कुल।
इसका तो मतलब ये निकला ना कि क्योंकि हमें उन चाटुकारों का फायदा हमें नहीं मिल रहा, इसलिए we are leaving the party.
नहीं नहीं देखिए राहुल जी, दो प्रकार के लोग थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में। पहला जिनका घर कांग्रेस से चलता है, दूसरा जिनके लिए घर कांग्रेस था। हम दूसरी कैटेगरी में थे, हमारा घर कांग्रेस से नहीं चलता।
ठीक बात है।
हमने कहीं किसी से सिफारिशें करके पेट्रोल पंप के ठेके नहीं लिए, हमने सोशल मीडिया कॉन्ट्रैक्ट के ठेके नहीं लिए। अगर jaiveer shergill मौका परस्त होता तो ये इन्होंने तो मुझे अगर एमपी या एमएलए सीट दी होती, मैं उस तरफ से उस तरफ आके बैठ जाता।
हाँ, तो 2013 में आपने कांग्रेस ज्वाइन की, तो 13 से लेकर 22 तक जिस भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ या उनकी पॉलिसीज़ के खिलाफ, उनकी बातों के खिलाफ आप लगातार बात अपनी रखते रहे, अपना पक्ष रखते रहे, प्रहार करते रहे जिस पार्टी के ऊपर, वही पार्टी आपको मिली ज्वाइन करने के लिए कांग्रेस के बाद।
जी। देखिए देखिए हाँ,
ऐसा क्या भारतीय जनता पार्टी में क्या आपको ऐसा दिखाई दिया जो आपके मुद्दों को साध रही थी?
आज जब एक क्या होता है कि एक जो प्रवक्ता होता है ना, वो टीवी की दुनिया में कैमरे में कैद हो जाता है उस डब्बे में। उसको लगता है कि जो टीवी पे आठ चार से नौ दिखाया जा रहा है वही देश का मिजाज है। उसको लगता है कि जो मैं बोल रहा हूँ वही ठीक है और वही गलत है। ये टीवी की तो एक भ्रम, एक एक मिथ्या भ्रम है। तभी कहते हैं ज़मीनी राजनीति साथ साथ जिंदा रखनी चाहिए। तो आप जब ज़मीन पे जाएं और जब अपना नज़रिया देखने का बदले, ग्लास आधा भरा आधा खाली, इसमें क्या था कि हम पाँच प्रतिशत खाली ग्लास को सौ प्रतिशत दिखा देख रहे थे।
तो आप झूठ बोल रहे थे टीवी पे आके।
नहीं नहीं नहीं, मैं आपको बता रहा हूँ, बिल्कुल दे देंगे, बात झूठ सच की नहीं है, मैं आपको वही बता रहा हूँ।
जब आप कांग्रेस के प्रवक्ता थे तो आप इसका मतलब झूठ बोलते थे टीवी पे आके। तो आप आधा खाली खाली गिलास को भरा हुआ दिखाते थे।
नहीं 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 नहीं, मैं आपको वही बता रहा हूँ। जब आप जनता से संपर्क बनाते हैं, अपने कान ज़मीन पे लगाते हैं, ज़मीन की जनता से, जो शायद आपका नौ बजे का टीवी का शो नहीं देखती, जो आपका आठ बजे का नहीं देखती, जो आपका छः बजे का नहीं देखती, जो काम और भाजपा सरकार ने किया है, मैं सिख हूँ, चाहे मेरे पंजाब सिख सिखों की बात करता हूँ, चाहे वो करतारपुर लांगा जो कॉरिडोर हम कहते हैं उसको खोलने की बात हो, चाहे वो पहली बार वीर बाल दिवस मनाने की बात हो, चाहे वो अफगानिस्तान से हमारे गुरु ग्रंथ साहब को जब गोला बारूदी हो रही थी बचा के लाने की बात हो, तब आपको एहसास होता है कि जो भाजपा के जो काम है, माननीय नरेंद्र मोदी जी की जो मजबूत लीडरशिप है, वो आज जनता किसी कारणों से जुड़ी हुई है।
आपने केसेस भी सर बड़े इंटरेस्टिंग लड़े हैं। मैं आपको बता दूँ कि बड़े हाई प्रोफाइल केसेस को जयवीर शेरगिल उस लॉ जो लीगल पैनल है उसका पार्ट रहे हैं, लेकिन कैप्टन अमरिंदर सिंह से भी आपकी खास नज़दीकी है, उनके बेटे का एक केस लड़ रहे हैं आप, उस केस के बारे में बताइए।
नहीं देखिए, हमारी पहली किताब का है, किसी भी केस के बारे क्लाइंट के अलावा किसी और से चर्चा नहीं हो सकती।
नहीं तो उसकी बात तो कुछ बताइए कि वो केस किसके ऊपर है, कौन क्या उसमें मामला क्या है?
ये ये क्लाइंट नहीं नहीं, ये अब आप चाहते हैं मेरा एक तो बार लाइसेंस चला जाए, दूसरा आप चाहते हैं तो मेरी रोजी रोटी बंद हो जाए।
नहीं अरे इससे इससे थोड़ी ना रोजी रोटी सर बंद हो जाएगी। थोड़ा बताइए आप, कैप्टन अमरिंदर सिंह जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं पंजाब के, कांग्रेस पार्टी में थे पहले, छोड़ दी उन्होंने भी, और जब उन्होंने छोड़ी उसी के कुछ दिनों बाद फिर जो है आपका भी अब खबर आई, तो खैर उसमें नहीं पढ़ रहा हूँ मैं, लेकिन आपकी नज़दीकियाँ हैं उनसे, उनके बेटे का एक जो केस लड़ रहा है उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
नहीं देखिए, नहीं, ओ, कैप्टन अमरिंदर सिंह जी ने पार्टी पंजाब चुनाव 2022 में चुनाव हुए उससे बहुत पहले छोड़ दी थी, छः महीने पहले। मेरी पार्टी छोड़ने और माननीय कैप्टन अमरिंदर सिंह जी की पार्टी छोड़ने में एक साल का अंतर है, तो ये आपका आरोप गलत है, ये कोई सोची समझी साजिश नहीं थी।
साल का अंतर है, ठीक है, नहीं ठीक है, ठीक है,
तो हाँ
लेकिन मेरा सवाल ये नहीं था, मेरा सवाल है वो उनका केस जो आप लड़ रहे हैं उसके बारे में अगर आप कुछ बता पाएँ, केस क्या है वो?
नहीं देखिए उसके बारे वो तो
फिर मैं और केसेस पे भी आऊँगा। एक आपने वोडाफोन का केस भी लड़ा है 2000 करोड़ का।
जी केसेस देखिए, केसेस जो पुराने चल रहे हैं, अब कई तरह के केसेस है। लुधियाना में एक केस चला जहाँ पे कैप्टन साहब को एक्विट कर दिया, बाइज्जत बरी कर दिया गया, वो एक कॉन्ट्रैक्ट को लेके केस था।
हाँ
फिर एक इम्प्रूवमेंट ट्रस्ट का केस था, उनके उनके जो बेटे का केस चल रहा था वो एक फॉरेन एसेट्स का लेके केस चल रहा था।
हाँ, उनके बेटे के ऊपर कौन सा केस है? हाँ,
तो ऐसे ऐसे हर जगह देखिए, जब एक वकील होता है ना, नहीं देखिए वो केस चल रहा है, जो वकील होता है ना, जो वो काला कोट और काला गाउन डाल देता है, वो अपना राजनीतिक टोपी आपने डाली है, राजनीतिक टोपी और बाहर छोड़ के, उसका केवल एकमात्र कर्तव्य होता है, ना लेफ्ट ना राइट, ओनली क्लाइंट।
तो उसमें बचा लिया आपने उनको? हाँ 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 हाँ, चलिए केस केसेस बहुत लड़े हैं, लेकिन उन्होंने कहा है कि भाई केस के बारे में ज़्यादा जो है क्लाइंट से ही जो है बातचीत होगी, <laughs> दर्शकों से नहीं, तो ठीक है इस पर छोड़ते हैं। लेकिन आपका नाम के बारे में जानना चाहूँगा, shergill ये जो सरनेम है आपके, इसके बारे में बताइए जरा। साउंड्स इंटरेस्टिंग, shergill. हाँ
<laughs> देखिए आप क्या आपने देखा आजकल कई बहुत हिंदी पिक्चरों में आ, लक्ष्य ऋतिक रोशन shergill, ऐसी कई अधिक पिक्चरें अब आनी शुरू हुई हैं।
हाँ हाँ। हाँ। है है सब वही मैं वही हाँ इसीलिए इसीलिए कह रहा हूँ इसीलिए कह रहा हूँ हाँ।
अभी हाल ही में पिछले एक दशक में shergill नाम आना शुरू।
हाँ।
जो gill और shergill दे जो होता है, shergill अब बहुत कम रह गए हैं।
हाँ।
एक हम जट सिख हैं, तो खेती बाड़ी जो पूरा पूरा कुनबा हमारा शुरू हुआ उससे शुरू हुआ।
अच्छा। हाँ। हाँ। हाँ।
तो जट सिख shergill, जैसे अब कहीं कोई रंधावा है, कोई shergill है, तो shergill जो क्लैन था वो सिमट के अब छोटा है, फिर gill आ गए।
हाँ। हाँ।
तो अब मैं भी ये हमेशा अंतर पूछता हूँ, यार ये shergill और gill में अंतर क्या है? ऐसा लगता है।
ज़्यादा बहादुर कौम रही होगी शायद shergill, ऐसा gill में जो सबसे ज़्यादा बहादुर हो वो shergill, ऐसा रहा होगा क्या?
देखिए अब मैं गिलों को नाराज नहीं करना चाहता ये कह के shergill ज़्यादा, पर फक्र है।
हाँ। ठीक है। साथ साथ मैं ये भी आपसे पूछना चाहूँगा jaiveer shergill साहब कि आप यंग एज में बहुत सारे कारनामे भाई साहब कर चुके हैं, ठीक है। पंजाब कांग्रेस कमेटी के यंगेस्ट स्पोक्स पर्सन आप रहे, इंडियन नेशनल कांग्रेस में भी वन ऑफ द यंगेस्ट थे आप, द यंगेस्ट थे।
यंगेस्ट, द यंगेस्ट,
And also you have also been the co chairman of Congress legal cell in Punjab and then also you were the youngest co chairman.
या Yes.
और साथ साथ इंटरनेशनल बार एसोसिएशन में भी दो साल भारत को रिप्रेजेंट कर चुके हैं। मैं उसके बारे में जानना चाहूँगा आप, आपसे कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लीगल बार काउंसिल में भारत को रिप्रेजेंट करना, हाउ वाज दैट एक्सपीरियंस, और उसके बारे में थोड़ा बताइए, क्योंकि हमें नहीं पता भैया, हमें तो यही पता है आसपास की अदालत जो होती है। इंटरनेशनल बार एसोसिएशन का बताइए कुछ।
देखिए, क्योंकि बहुत सारे युवा आपका शो देख रहे होंगे और मैं कई यूनिवर्सिटीज़ में भी भाषण एक बात करने का मौका मिलता है।
हाँ, मैं इसीलिए जा रहा हूँ।
आपने ये पूछे कि यंग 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 ये जो टाइटल है, ये ये एक मेरे को एक मेरी चाह और इच्छा थी।
हाँ, हाँ।
तो मुझे किसी एक बहुत बुज़ुर्ग ने कहा और मेरे पिताजी ने भी कहा, पैसा हर कोई कमा लेता है, पहचान कोई कोई कमा पाता है।
हाँ। हाँ।
तो मेरा जो एक मत एक मात्र जो कहते हैं ड्राइविंग फोर्स हमेशा रही, मोर देन पैसा रही कि मुझे अपनी पहचान बनानी है, एक आइडेंटिटी बनानी है और कुछ रिकॉर्ड तोड़ने हैं, तो एक एक जज्बा कह लीजिए।
हाँ। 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 हाँ।
तो उस जज्बे से जब मैं प्रवक्ता भी बना या को चेयरमैन भी बना, तो वो हमेशा रहा कि यार एक पहचान हो।
हाँ। हाँ।
दूसरा इंटरनेशनल आपके युवा जो वकील हैं, बडिंग लॉयर्स हैं, आईबीए इंटरनेशनल बार एसोसिएशन, साधारण लैंग्वेज में बोलूँ जैसे यूनाइटेड नेशंस है पूरे विश्व में, हर एक का अपना अपना देश है, पर यूनाइटेड नेशंस एक बहुत बड़ी बॉडी है जो पूरे देशों का मेंबरशिप है, कईयों की उनकी समस्याओं को सॉल्व करती है। आईबीए जो है इंटरनेशनल बार एसोसिएशन, वो वकीलों का यूनाइटेड नेशंस है।
अच्छा।
जैसे आपकी दिल्ली बार हाई कोर्ट है, कर्नाटका है, पंजाब है, इंडिया की एक बार काउंसिल ऑफ इंडिया है। यूएन अपना है जो हर देश की बार काउंसिल, वहाँ के वकीलों की समस्या, वहाँ के कानूनों कानूनों की क्या कमजोरी है, क्या ताकत होनी चाहिए, महिलाओं के हक, सशक्तिकरण, युवाओं के हक, इस पे कहीं पे मानव अधिकारों का हनन हो रहा है, क्या वहाँ वकील सहायता कर सकते हैं। उनका एक चैप्टर है यंग लॉयर्स एसोसिएशन, जब यंग वकीलों को तजुर्बेकार लोगों से रूबरू होने का मौका मिलता है तो तजुर्बा बहुत अच्छा रहा। आपका दृष्टिकोण बड़ा हो जाता है।
आपने साल 2006 में ग्रेजुएशन पूरी करी बंगाल से और 2008-9 में आप इंटरनेशनल बार एसोसिएशन का हिस्सा बन गए।
जी जी जी।
कैसे?
नहीं देख एक आईबीए की <laughs> नहीं नहीं देखिए हर चीज़ में सेटिंग नहीं होती।
मतलब इतनी जल्दी कैसे? बहुत तगड़ी सेटिंग थी क्या भाई? हाँ।
आ, आप तुक्का कह सकते हैं चलिए तुक्का तुक्का लग गया हमारा तुक्का लग गया।
हाँ। हाँ।
तो आईबीए की मैंने सदस्यता मेंबरशिप ली उसके बाद अपनी सीवी भेजी कि कैसे मैं इंडिया से जुड़ा हूँ इंडिया में क्या कानून है हाँ।
हाँ।
कैसे हम मजबूत कर सकते हैं। एक इंटरव्यू पैनल कह लीजिए मेरी सीवी के अनुसार उन्होंने मेरी मेरिट कह लीजिए या तुक्का कह लीजिए उस अनुसार से मुझे अध्यक्षता एज चेयर यंग लॉयर्स एसोसिएशन का प्रेसिडेंट बनाया दो दो वर्ष के लिए।
प्रेसिडेंट आप स्टूडेंट यूनियन के भी रहे शायद।
स्टूडेंट यूनियन का भी
बहुत जल्दी से सर कुछ सवाल ऐसे हैं जो कि पूछे जाने ही चाहिए क्योंकि अब आप सत्ताधारी पक्ष को रिप्रेजेंट करते हैं।
बिल्कुल।
बेरोजगारी, महँगाई पर आपका क्या टेक है, आपकी सरकार क्या कर रही है? And also I want your focus on what BJP is doing on drugs in India.
अब वन बाय वन दोनों ठीक।
One by one, but we'll keep it short and हाँ।
Keep it short. जहाँ तक के रोज़गार की आपने बात की देखिए जो आज हिंदुस्तान में तकरीबन 160 यूनिकॉर्न्स हैं ठीक है 8000 से अधिक स्टार्टअप शुरू हो गए हैं।
हम्म
जहाँ तक रोज़गार है कि आरोप भाजपा पे लगाना तो बहुत आसान है। आप राजस्थान में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट है।
हम्म
अगर कांग्रेस का आरोप है भाजपा नहीं कर रही तो जिन जिन राज्यों में उनकी सरकार अब दो तीन में ही रह गई है तो वहाँ राजस्थान में तो सबसे ज़्यादा बेरोजगारी का रेट है रेट है अनएम्प्लॉयमेंट रेट।
ये आरोप कांग्रेस का नहीं है सर, ये आरोप एक नॉर्मल वोटर का है जो आपसे जानना चाह रहा है कि आप बेरोजगारी के लिए क्या कर रहे हैं, बेरोजगारी को निपटाने के लिए आप क्या कर रहे हैं।
हाँ अब जहाँ तक हाँ।
राजस्थान नहीं कर पा रहा, ठीक है, छोड़ देते हैं उसको, केंद्र क्या कर रहा है?
नहीं देखिए जो आपके अभी माननीय प्रधानमंत्री जी ने ए, एक महीने मेरी अगर तथ्य ठीक है तीन हफ़्ते ही पहले रोज़गार पत्र दिए हैं। आप इनके जो हमारे आंकड़े हैं हैं जो सरकार जो मोदी जी के द्वारा नौकरी गई है वो अगर प्रति 2019, 20, 21 के अगर जो आंकड़े हैं प्रति वर्ष एक करोड़ दस लाख एक करोड़ बीस लाख और एक करोड़ तीस लाख गई है। डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट दोनों की स्कीम लगी है।
हाँ, इनडायरेक्ट ज़्यादा है इसमें।
हाँ, नहीं ठीक है बिल्कुल हो सकती है। मैं उसमें कोई जो अगर रोजगारी का जो लेके जो ग्रिपिंग है जो हमारी रिकवरी है वी शेप्ड रिकवरी रोजगारी को हमारे अनुसार आपको और मेरा रोज़गार दी जा रही है पूरा एम्प्लॉयमेंट जनरेशन हो रही है directly and indirectly ड्रग्स देखिए ड्रग्स में एक बहुत क्यों मैं पंजाब से हूँ वो भी ड्रग्स का समस्या है।
drugs drugs पे क्या कर रहे हैं?
ये कैसा है कि केवल गुजरात में इतने बड़े ड्रग्स पक, पुलिस पकड़ लेती है वक्त पे तभी गुजरात में नशे पकड़े जाते हैं। आज तक पंजाब से नशे पकड़ने की खबर क्यों नहीं आती?
आपको एक बात बताऊं, बेरोजगारी और ड्रग्स दोनों पे सेम आंसर शहजाद भाई ने दिया था।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि क्योंकि बीजेपी के प्रवक्ताओं के पास ऐसा लग रहा है, ऐसा साउंड कर रहा है कि एक रिपीटेड लाइंस हैं दो चार कि बेरोजगारी पे पूछा, वो जो आपने कहा था ना कि जब जीतेंगे तो क्या बोलेंगे ये नहीं पता, जब आप कांग्रेस में हुआ करते थे।
जी जी जी।
बीजेपी वालों के साथ अब ये लग रहा है कि अच्छा बेरोजगारी पूछेंगे, ये चार लाइन राष्ट्रीय कार्यकारिणी की तरफ से आ गई है, ये बोल देना। ड्रग्स पे तो हम लोग पूछ ले रहे हैं, वरना कोई पूछ, कम ही लोग पूछते हैं आपसे।
नहीं नहीं अच्छा कि आपने पूछा।
महँगाई पे भी, हाँ सर पूछा इसलिए जाना चाहिए क्योंकि आप पंजाब से भी आते हैं और आपने खुद भी ड्रग्स को लेकर आपके आर्टिकल्स भी कुछ आप मैंने पढ़े हैं, तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि मैं आपसे पूछूँ।
नहीं, बहुत बड़ी समस्या है। जी जी।
लेकिन उसका कुछ ले, लेकिन हाँ, लेकिन उसका एक ड्रग्स को लेकर कोई संतुष्ट जवाब मुझे नहीं मिल, मिला है आपसे, शहजाद भाई से भी नहीं मिला था मुझे, सिवाय इसके कि हम लोग गुजरात में पकड़ ले रहे हैं ड्रग्स पूरे ऑल ओवर द इंडिया केस है, उसका लिंक बेरोजगारी से भी है क्योंकि जो बेरोजगार हो रहे हैं उनको ड्रग एक माध्यम मिल रहा है कमाई करने का।
हमारी तो एक पूरी पीढ़ी आतंकवाद से खत्म हो गई। अब ड्रग्स नहीं नहीं।
तो मैं चाहूँगा कि आप ये पक्ष रखें सर, आप अपनी सरकार में ये पक्ष मजबूती के साथ आप रखें।
बिल्कुल, बहुत अच्छा। जो मैंने जैसे कहा, देखिए आपने कार्यकारिणी का जिक्र किया और मैं आपके दर्शकों से साझा करने जाऊंगा।
हाँ।
माननीय मोदी जी का बहुत स्पष्ट है कि जो काम किए हैं कभी उन पे अहंकार नहीं करना और उन पे हाथ पे हाथ धरे नहीं देगा गुजरात में पकड़ लिए तो बाकी राज्यों में नहीं होगा।
हम्म। हाँ। हाँ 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 वही।
ये मोदी जी बहुत स्पष्ट हैं। जिस दिन अहंकार हो गया, कहते हैं राजनीति में पाँव गरम दिमाग ठंडा, पाँव गरम रखिए, काम करते रहिए, जो तैयार है उसको तैयारी को बेहतर किए, जो अच्छा किया उसको और अच्छा कीजिए, जो कमियां हैं उसको पूरा कीजिए।
हाँ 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 हाँ। ठीक है, सवाल बहुत सारे थे लेकिन समय का अभाव है तो इसको यहीं वाइंड अप करेंगे। लेकिन स्टिल आई वांट, एक तो मेरे से मिलकर कैसा लगा आपको? ठीक ठीक लगा?
बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। वो, वो, वो जैसे रैपिड फायर राउंड के वो होता है ना, रैपिड फायर राउंड, ठा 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 ठा, तो अच्छा लगा।
हाँ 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 ठीक है। और आप जिस पार्टी में हैं उसके पास ताकत है बहुत कुछ बदलने की, इस उम्मीद के साथ कि आप जनता की आवाज़ वहाँ उठाते रहेंगे। इस इंटरव्यू को वाइंड अप कर रहा हूँ। Next interview again with someone who has the capability to influence people, to influence Indian politics, Jaiveer Shergill साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you sir.